आज कुछ नए अंदाज में मैं आपके लिए मज़ेदार नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ। यकीन करें, पुराने नाश्ते आप भूल जाएंगे, इसके स्वाद के दीवाने हो जाएंगे, बच्चों या बड़े सभी अपना टिफ़िन ख़त्म करके आएंगे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे डेढ़ कप सूजी ली है। सूजी बारीक मोटी कोई सी भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे मैं एक कप गाढ़ी दही का यूज कर रही हूँ, आप चाहें तो लस्सी का भी यूज कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और अच्छे से इसको घोल तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा घोल तैयार हो चुका है। अब इसमें मैंने आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और दोबारा से मिक्स कर लेंगे और इसे 10 मिनट के लिए हमें रेस्ट में रखना है। 10 मिनट बाद ये अच्छे से फूल गई है। अब इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। यहाँ मैंने टोटल पानी आधा कप से थोड़ा ज़्यादा डाला है। अब क्या करना है कि इस बैटर के हम दो भागों में बांट लेंगे बराबर बराबर। तो एक भाग में मैं यहाँ इनो डाल रही हूँ। इनो डालने से इसमें झाग झाग से आएंगे और फूला फूला बैटर तैयार हो जाएगा। और एक मैंने थाली ली है, इसे अच्छे से ऑयल में चिकना कर लेंगे। अब इसमें हम इनो वाला बैटर डाल देंगे और दो तीन बार टैप करेंगे। इधर मैंने गैस पे कढ़ाई में पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। एक स्टैंड डाला है और इससे थाली को रख के पाँच मिनट के लिए ढकने के लिए ढककर पकने देंगे। इधर हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। अब दूसरे बैटर में मैंने यहाँ पे हरे धनिया पुदीना की चटनी ली है। यहाँ तीन से चार चम्मच आप डाल सकते हैं और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें आधा छोटा चम्मच इनो डाल देंगे और अच्छे से मिलाकर रख देंगे। अब यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं, ये अच्छे से पक चुका है। अब यहाँ पे हमने टमाटर सॉस लगा रही हूँ। अब इसमें कुछ खीरे के स्लाइस लगाएंगे और टमाटर के स्लाइस भी लगा देंगे। अब थोड़ी सी लंबाई में कटी शिमला मिर्च रखेंगे। आप प्याज पत्ता गोभी भी लगा सकते हैं, हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। तो यहाँ मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो हरी मिर्च का यूज नहीं कर रही हूँ। अब थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे। अब यहाँ पे जो हमने हरे धनिया वाला बैटर बना के रखा था इसे डाल देंगे। अच्छे से पतली लेयर में फैला देंगे और इसे 10 से 12 मिनट के लिए दोबारा से पकने को रख देंगे। अब यहाँ पे 10 से 12 मिनट हो चुके हैं, ये अच्छे से पक चुका है। इसे चेक कर लेते हैं चक्कू की मदद से, तो देख सकते हैं बिल्कुल नहीं चिपक रहा है। अब गैस को बंद कर देती हूँ, ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब नाइफ की मदद से इसको लूज कर लेंगे चारों तरफ से, आप आसानी से इसे बाहर निकाल लेंगे। तो मैंने इसको टैप टैप करके इसको निकाल लिया है। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। अब इसमें हम थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च डालेंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, थोड़ा सा चाट मसाला और भी डाल सकते हैं। यकीन करिए सभी दोस्तों, बच्चे हुए हैं बड़े, सभी को ये बहुत ही पसंद आता है क्योंकि ये Tasty और कलरफुल भी है। बच्चों को कलरफुल चीज़ें बहुत ही पसंद आती हैं। बच्चे बड़े जब खाएंगे तो आपको संतुष्टि रहेगी कि कुछ हमने हेल्दी बनाया है। चलिए आज का वीडियो हम यहीं ख़त्म करते हैं, फिर एक नई रेसिपी के साथ में मिलेंगे। आप सबको पता है क्या करना है। चलिए बाय बाय, thank you.